दिल्ली के सियम अर्विन केजरिवाल ने जेल से निकलने के बाद आज प्रेस को समोधित किया उन्होंने इस दोरान प्रियम मोधी पर जम कर हमला बोला उन्होंने कहा कि वह 50 दिन बाद जेल से लोटे क्योंकि उन पर बजरंग बली की कृपा थी उन्होंने मुझे दिल्ली औ अपने पद से इस्तिफान क्यों नहीं दिया। इसलिए उन्होंने साजिश रची की जूटे केस में उन्हें पसा दो। वह खुद बखुद जेल चला जाएगा और उसे इस्तिफान देना पड़ेगा। जूटी केस में फसा कर जेल में डाल देंगे और उनकी सरकार गिरा देंगे मैं इनकी यहां मन्शा पूरी नहीं होने दूगा। उन्होंने कहा कि मुझे पद का लालच नहीं है। जब पहली बार सियम बनाया था तो मैंने 49 दिने खुद पद छोड़ दिया था। ऐसे सियम का पद हजार कुर्बान लेकिन आज मैं इसलिए सियम पद से इस्तिफा नहीं दे रहा हूं क्यूंकि मुझे राजनितिक शर्यंत्र रचकर जेल में भेजा है। मेरी लड़ाई ताना शाही के खिलाफ है। बहुत से लोग मेरे जेल जाने से बहुत भावक हुए हैं। मैं सभी का अभार जताता हूं। सभी खुश रहे इस वर से यहीं कामना है। इंडिया 24 इंडू 7 लाइफ टीवी से ब्यूर पूर। खुब क्रिपा है हमारे उपर, हमारी पार्टी के उपर, देशवासियों के उपर। उनी की क्रिपा से आज अचानक मैं आप लोगों के बीच में हूंने तो किसी को उमीद नहीं थी कि चुनाव के बीच में मैं जेल से बहार आ जाऊंगा। लेकिन उपर, बचरंग बली की गृपा है, नुवान जी की गृपा है हम लोगों के उपर, और चमतकार हुआ हूँ और आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ। दोस्तों, हमारी आमाद्मी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है, दो राज्यों के अंदर है, अभी दस साल पुरानी पार्टी है, हमारी पार्टी को कुचलने में, खतम करने में, प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी। एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज दिये, एक साथ। अरविन केजरीवाल, मनी सिसोधिया, संजे सिंग, सतिंदर जेन। बड़ी बड़ी पार्टीों के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं, पार्टी खतम हो जाती है। आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिये, उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी। लेकिन ये पार्टी निया, ये एक सोच है, जितना ये खतम करना चाते हैं, उतना ये बढ़ती जाती है। ये क्रश करना चाते हैं प्रधान मंतरी जी आम आदमी पार्टी को। जो लोग मोधी जी से मिलने जाते हैं, वो कई लोग हमें भी जानते हैं, वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोधी जी से जो भी मिलने जाता है, सबसे पहले वो केजरी वाल की और आम आदमी पार्टी की दस से पंदरा मिनिट बात करते हैं, उनक इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को बढ़ने से रोका जाए, इनको कुछल दिया जाए, ये ताना शाही है, अगर उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है, आप अच्छे काम करो, आप देश को भव आप कुछ काम नहीं करो, और आम आदमी पार्टी को कुचल दो, ये जंतंत्र नहीं है, ये इस देश की जंता पसंद नहीं करते हैं, इन्होंने आम आदमी पार्टी को कुचलने में कोई कसर नहीं छोड़ी, छोटे से नोगे हम लोग, छोटी सी पार्टी है, 75 साल के अंद किया मेरे को इन्होंने जेल भेज दिया प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं मैं भ्रष्टाचार से लड़ रहा हूं देश के सबसे बड़े चोड उचक्के और ड़कयतों को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोडी जी कहते थे सतर हजार करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद असी आद्मी को अपनी पार्टी में शामिल कर किसी को डिप्टी सीएम बना देते हैं किसी को मंत्री बना देते हैं और उनके सारे E.D. और C.B.I. के मामले खतम कर देते हैं और कहते हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ मैं मोदी जी को कहना चाता हूँ भरष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी भरष्टाचार के छिलाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़िए है 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक और्डियो मेरे पास किसी ने वर्चसेप कर दिया उस आडियो में मेरा मंत्री किसी दुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था आप लोगों को याद होगा मैं अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया जेल भेज दिया था अपने मंत्री को ये होती है भरस्टाचार के खिलाफ लड़ाई पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री मेरा एक मंत्री भरस्टाचार में मेरे को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है वो पैसे मांग रहा है वहाँ पे मान साब ने उसको किसी को भी विपक्ष को नहीं पता था मीडिया को नहीं पता था हमने अपने मंत्री को उठा के जेल में भेज दिया तुम देश के सारे चोर उचके डकैतों को अपनी पार्टी में शामिल कर लो और केजरी वाल को जेल भेजदो और कहो मैं ब्रश्टा चार के खिलाफ लड़ रहा हूँ तो आप ब्रश्टा चार के खिलाफ नहीं लड़ रहे पर धानमंत्री जी आप देश वासियों को बेवकुफ मत समझो देश बच्चे बच्चे की जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एडी और सीबिया के सारे केस उनके रफा दफा कर देते केजरी वाल को क्यों गिरफतार किया केजरीवाल को गिरफ़तार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजरीवाल को गिरफ़तार कर सकता हूँ तो किसी को भी गिरफ़तार कर सकता हूँ किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफतार कर सकता हूँ एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है प्रधान मंत्री जीने बहुत ही खतरना देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूँ समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं मोदी जी और इसको दो स्टर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सब को निप्टा देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सब को निप्टाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इन्होंने मनीज सिसोदिया को जेल बेज दिया संजा सिंग को जेल बेज दिया सतंदर जैन को जेल बेज दिया केजरिवाल को जेल बेज दिया हिमन सुरेन को जेल बेज दिया ममता दीदी के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया स्टेलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया केरिला के सीम के पीछे पड़े है अगर ये चुनाव पीछ जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर थोड़े दिन के बाद ममता दीदी जेल में होगी तेजस्वी आदफ जेल में होगा स्टेलिन साथ जेल के अंदर होंगे पिनराई विजियन जेल के अंदर होंगे उद्धव ठाकरे जेल के अंदर होंगे जितने ही विपक्ष के नेता हैं ये सारे जेल के अंदर होंगे अगर ये चुनाव जीत गा इन्होंने बीजेपी का एक नेता नहीं छोड़ा आडवानी जी की राजनीती खतम कर दी इन्होंने मुरली मनवर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यपरदेश का चुनाफ जीत के दिया इन लोगों ने शिवराज सिंग चोहान ने उसको मुख्यमंतरी ने बनाया उसकी राजनीती खतम कर दी वसंद्रा राजे की राजनीती खतम कर दी इन्हों ने खक्तर साथ की राजनीती खतम कर दी डॉक्टर रमन सिंग की राजनीती खतम कर दी अब अगला किसका नंबर है योगी अदितिनाथ अगर ये चुनाफ जीत गए मेर से लिखवालो दो महीने के अंदर उत्तर परदेश का मुख्यमंत्री बदल देंगे ये लोग योगी अदितिनाथ की राजनीती खतम करेंगे उनको भी निप्टा देंगे ये लोग यही तानाशाही है दोस्तों वन नेशन वन लीडर ये चाहते हैं एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा हमारा देश बहुत महान है चार हजार पांच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मौके आए जब इस देश के उपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तख्ता उखाड के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के उपर कबजा करने की कोशिश की इस देश की जनता ने उसका तखता उखाड़ के फैंक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंतर खतम करना चाता है आज एक ताना शाह इस देश से लोकशाही खतम करना चाता है मैं पूरे तनमन धंसे लड़ रहा हूँ संगर्श कर रहा हूँ उस्ताना शाक के खिलाफ एक سो चालिस करोड लोगों का साथ चाता हूँ गा मेरे अकेले के करने से नहीं होगा 140 आज मैं आप लोगों से भीक मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड लोगों से 140 करोड लोगों से भीक मांगने के लिए आया हूँ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरा भारत बहुत महाँ है इस ताना शाही से बचा लो मेरे देश को मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 गंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 गंटे काम करूँगा पुरे देश भर में गूमूँगा इस ताना शाही को रोकने के लिए दोस्तो जितनी मेरे अंदर टाकत है मेरे सब कुछ कुर्बाने देश के लिए मेरे तन मन धन सब कुछ कुर्बाने मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कत्रा मेरी जिंदगी का एक एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को बचाने के लिए मैं पूरे देश में जाओंगा दोस्तो अब एक बहुत महत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना ये लोग इंडिया गठवंदन से पूछते हैं आपका प्रधान मंतरी कौन होगा मैं मैं बीजेपी से पूछता हूँ आपका प्रधान मंतरी कौन होगा आप लोग सोच रहे होंगे केजरी वाल क्या बात कर रहा है मोदी जी होंगे नई मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे है बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी ने खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले आडवानी जी को रिटायर किया गया उसके पहाद मोदी महरोर जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया, फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया, अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं, तो मैं बीजेपी से पूछना चाहता हूँ, आपका प्रधान मंत्री का दावेदार कौन है, दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो, उस पे भी आऊंगा मैं, अगर इनकी सरकार बनी, तो पहले अगले दो महीने में योगी जी को निप्टाएंगे ये, और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमित्षा को ये प्रधान मंत्री बनाएंगे, तो मै लोगों को देश के लोगों को आगा करना चाहता हूं, मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे हैं, मोदी जी अमित्षा को प्रधान मंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं, मैं पूछना चाहता हूं मोदी जी से अर अमित्षा जी से, ये मोदी की गारंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो इसे तो मेरे को लगता है मैं भी आउंगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब बीजेपी का वोट देने जाएं वो यह सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पर वोट नहीं दे रहें आप अमित्श है अब एक खुश खबर है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझ के कहीं है वहां बैठके यही सोच रहा था पचास दिन से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले हुए बीस घंटे हो गए इन बीस घंटों के अंदर भी मैंने रात भर मैं जनता से बात कर रहा था लोगों से फोन कर रहा था रात को आंधी आई थी पिछले बीस घंटे में मैंने जो बात चीत करी है कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की सेफलोजिस्ट से बात की जनता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आखलन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बन रही, मोदी सरकार नहीं बन रही दोस्तो अगर मैं गलत हु तो मिरे को बताना हर्याना में इनकी सीट कम हो रही है राजस्तान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिल्ली में कम हो रही है बिहार में कम हो रही है महराष्टर में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है बंगाल में कम हो रही है जारखंड में कम हो रही है बढ़ कहा रही है यूपी में कम हो रही है बढ़ कहा रही है बढ़ एक भी जगे इनकी सीटे नहीं बढ़ रही है मेरा अपना मानना और 60ऊ 7Gen में भी मॉअभवा बच्ज़ चल रहा है इनकी 2002 की आम आदमी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी दिल्ली को पूर्न रज् Г दिलाएंगे दिल्ली का LG, लोगों का LG होगा, दिल्ली का LG, दिल्ली वालों का LG होगा, गुजराथ से आये हुआ है भी दिल्ली के लोगों का LG होगा, दिल्ली के लोगों का विकास होगा एक और पॉइंट है, जब मैं जेल के अंदर था तो कुछ लोगों ने ये मुद्दा उठाया केजरिवाल सी एम पद से इस्तीफा क्यों नहीं देता दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं यहाँ मंतरी, मुख्य मंतरी, परधान मंतरी यह सब बनने नहीं आया इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था कमिशनर की नौकरी छोड़ के दिल्ली की जुगियों के अंदर एक नी, दो नी, तीन नी, दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर कां किया है सुन्दर नगरी और नंदर नगरी की जुगियों के अंदर इंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़के जब मेरे को दिल्ली की जंता ने इस पहली बार सीम बनाया असूलों के उपर उननचास दिन के अंदर सीम पद से इस्तीफा दे दिया था एक चपरासी की नौकरी कोई नी छोड़ता सीम बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप सीम की कुरसी को लात मार दी थी उननचास दिन के अंदर मेरे लिए सीम पद इंपॉर्टन नी है आज मैंने CM पद से इस्तीफा क्यों नहीं दिया जेल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56% वोट एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्यों की सरकार 75 साल में नहीं जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के पावजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उनको पता है अगले 20 साल तक दिल्ली में आम आदमी पार्टी को कोई नहीं रा सकता तो उन्होंने एक शड्यंतर रचा राजनेतिक शड्यंतर रचा केजरीवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजरिवाल को इस्तीफा देना पड़ेगा केजरिवाल की सरकार गिर जाएगी उन्होंने ये शड्यंत्र रचा मैंने का मैं भी इस्तीफा नहीं दूँगा तुम अगर तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जनतंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दोस्तों सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे कता इस्तीफा तुम्हारे ट्रैप में फसने वाले नहीं हैं ये अगर हेमन सुरेन साब को भी इस्तिफा नहीं देना चीए था जेल से सरकार चलानी चीए थी अगर हमने इस्तिफा दे दिया ये तो बड़ा अच्छा इनके लिए जिस राज्य के अंदर ये चुनाव हारेंगे उसके मुख्यमंतरी को पकड़ के जेल में डाल दो सरकार गिरा दो उसके मुख्यमंतरी को पकड़ के जेल में डाल दो सरकार आज मैं अगर दिल्ली की जेल के अंदर रहके दिल्ली की जेल से स्तिफा नहीं दे रहा वो इस ताना शाही के खिलाफ संघर्श कर रहा हूँ इसको समझ लेना है केज रिवाल को किसी पद का लालच नहीं है सौ सीम की कुर्सी देश के नाम कुर्बान है दोस्तो मुझे पदा चला मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावू क्यों है खासकर मेरी माँ बहने महिलाएं बहुत रोई कई उने बहुत मन्यते मांगी मैं सब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ जिन लोगों ने अपनी दुआएं करोडों करोडों लोगों ने अपनी दुआएं भेजी है पूरी दुनिया भर से करोडों लोगों ने दुआएं बेजी, उन्हीं के आशिरवात का कमाल है, कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ, आप लोग सब लोग सुखी रहें, देश खूब तरक्की करें, फले फूले आप सब लोग खूब खूश रहें, ऐसी मेरी करें यहाँ, मता की!